आज हम बनाएंगे प्याज के पराठे। सुबह सुबह नाश्ते में इस तरह के क्रिस्पी और मसाले से भरे हुए पराठे मिल जाए तो दिन बन जाए। आप सेम स्टेप फॉलो करते हुए ये पराठे बनाइए, बहुत ही टेस्टी बनकर तैयार होंगे। नमस्ते दोस्तों, स्वागत है आपका shyam rasoi में। तो चलिए शुरू करते हैं बनाना। पराठे बनाने के लिए सबसे पहले हम आटा लगाकर तैयार करेंगे। इसके लिए मैंने दो कप गेहूं का आटा लिया है। इसमें हम दो चम्मच देसी घी डालेंगे। घी या तेल किसी का भी इस्तेमाल किया जा सकता है। आधा छोटा चम्मच नमक डालेंगे। सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और अब हम थोड़ा-थोड़ा पानी डालकर इसका सॉफ्ट आटा लगाकर तैयार करेंगे। जब भी पराठे बनाएं सॉफ्ट आटा लगाकर तैयार करें, इससे Stuffing बिल्कुल भी बाहर नहीं आती है। हमने आटा लगाकर तैयार कर लिया है और इतना आटा लगाने में हमारा एक कप में एक टेबलस्पून कम पानी लगा है। आटे को अच्छे से मल्हार दीजिए। हमारा आटा लगकर तैयार है। इस पर थोड़ा सा देसी घी लगा देते हैं और अच्छे से इसे मसल लेते हैं। अब हम आटे को पंद्रह मिनट के लिए ढककर रख देते हैं। तब तक Stuffing बनाते हैं। इसके लिए हमने चार medium size के प्याज लिए हैं। प्याज को हम चाकू की सहायता से बारीक बारीक काट लेंगे। आप प्याज को काटने के लिए किसी चॉपर का इस्तेमाल मत कीजिएगा, वरना प्याज पानी छोड़ देगा। ये देखिए, इस तरह से हमें चाकू की सहायता से प्याज की कटिंग कर लेनी है। प्याज कटकर तैयार हो चुके हैं। अब हम एक बड़ा बर्तन लेंगे जिसमें ये सारे प्याज डाल देंगे। यहाँ मैंने आधा कप के करीब बारीक कटा हुआ फ्रेश धनिया लिया है। एक हरी मिर्च ली है, ये कम तीखी वाली है। आधा इंच अदरक के टुकड़े को कद्दूकस करके लिया है। एक चम्मच भर के कश्मीरी लाल मिर्च ली है, इससे कलर आएगा लेकिन ये कम तीखी होती है। आधा चम्मच धनिया पाउडर, वन फोर्थ चम्मच अजवाइन लिया है, जिसे हाथों से अच्छे से क्रश करके डाल दीजिए। अब हमने यहाँ एक चम्मच भर के आमचूर का पाउडर लिया है, आधा चम्मच गरम मसाला और एक चम्मच कसूरी मेथी ली है, जिसे मैंने रोस्ट करके क्रश कर लिया था। सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अभी हमने नमक नहीं डाला है, जब हम पराठे बनाएंगे तभी नमक डालेंगे, वरना प्याज पानी छोड़ देंगे। तो ये हमारी Stuffing बनकर तैयार है। इधर हमारा आटा भी अच्छे से सेट हो गया है। पहले हम आटे को एक मिनट के लिए फिर से अच्छे से मसल लेते हैं। एकदम चिकना आटा बनकर तैयार हो चुका है। और अब हम Stuffing में नमक मिला देते हैं। नमक आप अपने स्वाद के अनुसार मिला सकते हैं। यदि भूल से आपने नमक पहले मिला दिया है तो टेंशन मत लीजिएगा, आप Stuffing को फ्रिज में रख दीजिएगा, प्याज पानी नहीं छोड़ेंगे।
और अब हम आटे में से लोई लेते हैं। हम चपाती बनाते हैं, उससे बड़ी लोई लेनी है। इस पर हमने सूखा आटा लगा लिया है और अब हम दोनों अंगूठों की सहायता से किनारों पर प्रेस करते हुए इसकी एक कटोरी जैसी शेप देंगे। इस तरह से यदि आप Stuffing भरेंगे ना तो आपके पराठे बहुत बढ़िया बनेंगे। और अब इसमें हम दो से तीन चम्मच Stuffing भर देते हैं। Stuffing को अच्छे से दबा दीजिए। ये देखिए मैंने तीन चम्मच भर के Stuffing डाल दी है। अब हम इस पर थोड़ा सा सूखा आटा स्प्रिंकल कर देते हैं ताकि ये थोड़ा सा भी मॉइस्चर होगा उसको एब्जॉर्ब कर लेगा। और अब हम मसाले को अंदर की साइड प्रेस करेंगे, आटा ऊपर लेकर आएंगे और इसे पैक कर लेंगे। बहुत आसान है इसे बनाना। ये देखिए इस तरह से हम तैयार कर लेंगे लोई को। वापस से सूखा आटा लगा लिया है और अब हम पाम की सहायता से Stuffing को अच्छे से फैला लेंगे। ये देखिए इस तरह से। अब हम हल्के हल्के हाथों से इसे बेल लेंगे। Stuffing बिल्कुल भी बाहर नहीं आएगी। हमने बहुत अच्छे से इसमें Stuffing भरी है। यदि आप सेम स्टेप से बनाएंगे आपके पराठे भी बहुत अच्छे बनेंगे। इधर तवा गरम है, मीडियम टू हाई फ्लेम पर हम पराठे को बनाएंगे। तो बस दोनों साइड से हम घी या तेल लगाते हुए इसे सेकेंगे। हम यहाँ देसी घी का इस्तेमाल कर रहे हैं। देसी घी में पराठे डबल टेस्टी लगते हैं। तो बस दोनों साइड अच्छे से घी लगाइए और गोल्डन ब्राउन होने तक इसे सेक लीजिए। ये देखिए बहुत ही बढ़िया हमारा pyaz ka Paratha बनकर तैयार है। एकदम अच्छे से Stuffing भरा हुआ है, बिल्कुल भी Stuffing बाहर नहीं आई है। ये हमारा एक पराठा तैयार है। इसी तरह से हम सारे पराठे तैयार कर लेंगे। दही और अचार के साथ सर्व कीजिएगा। तो फ्रेंड्स रेसिपी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक शेयर कर दीजिएगा। चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ बेल आइकन प्रेस कर दीजिएगा ताकि मेरे आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके।